का स्वदेश निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? तो इनसैट टू ए। सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो विटामिन डी का निर्माण होता है। हेली पुच्छा तारा कितने वर्ष बाद दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ें रात में भी सुरक्षित उड़ती हैं? तो पराश्रव्य तरंगों की सहायता से उड़ती हैं सुरक्षित। एचआईवी विषाणु से कौन सा रोग होता है? तो आपका एड्स रोग होता है। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन के सहायक होता है। एम्पियर सेकेंड मात्रक है तो आवेश की मात्रा का मात्रक है। लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है। डार्क एवेंजर क्या है? एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस है। शरीर का सारा रक्त किसके माध्यम से शुद्ध होता है? तो वक या किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है। सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना अधिक कठिन क्यों होता है? क्योंकि बर्फ में सड़क की अपेक्षा घर्षण कम होता है इसलिए। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? तो क्योंकि लोलक की लंबाई बढ़ जाने के कारण उसका आवर्तकाल बढ़ जाता है, जिससे घड़ी सुस्त हो जाती है। ऊंचे स्थानों पर पानी 100 डिग्री से कम ताप पर क्यों उबलता है? क्योंकि वहां वायुमंडलीय दाब कम होता है। पीतल मिश्र धातु है किसकी? तो पीतल जो है जस्ता और तांबे की मिश्र धातु है। गैसों के दाब ज्ञात करने वाला यंत्र कौन सा होता है? तो मैनोमीटर से गैसों का दाब ज्ञात किया जाता है। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ट्राम्बे में स्थित पांचवें न्यूक्लियर का नाम क्या है? तो ध्रुव नाम का न्यूक्लियर है पांचवें नंबर का। बाह्य चुंबकीय पदार्थ प्रभाव प्रभावों से वैज्ञानिक यंत्रों की रक्षा कैसे की जाती है? तो लोह कवर में रखकर की जाती है। परमाणु बिजली घरों में किस प्रकार की न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है? तो न्यूक्लियर संलयन होता है, नाभिकीय संलयन होता है। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारित विधि का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो जीवाश्मों की आयु का पता लगाने के लिए किया जाता है। हाइड्रोफाइट्स किसे किन्हें कहते हैं? तो जलीय पौधों को हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है। तेल का जल में जल के तल पर फैल जाने का क्या कारण है? तो तेल का पृष्ठ तनाव जल की अपेक्षा कम होने के कारण। पेंसिल का लेड होता है तो ग्रेफाइट का बना होता है पेंसिल का लेड। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी हुई वस्तु के कितने प्रतिबिंब प्रतिबिंब कहाँ बनता है, कितने प्रतिबिंब बनते हैं? तो अनंत प्रतिबिंब बनते हैं। स्कर्वी नामक रोग किस विटामिन के अभाव से होता है? तो विटामिन सी के अभाव से होता है। सबसे भारी धातु कौन सी है? तो ओस्मियम सबसे भारी धातु की कहलाती है। विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन है? तो चांदी विद्युत का सबसे अच्छा चालक है। ध्वनि को मापने की इकाई क्या है? तो डेसिबल ध्वनि को मापने की इकाई है। स्टेनलेस स्टील किन धातुओं को मिश्रित मिश्रित करके बनाया जाता है? तो क्रोमियम, लोहा और निकल को मिश्रित करके बनाया जाता है। वनस्पति विज्ञान की उस शाखा का क्या नाम है जिसमें शैवाल या एल्गी का अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में शैवाल या एल्गी का अध्ययन किया जाता है। दूध से दही बनाने वाले जीवाणु का नाम क्या है? तो बैक्टीरियम लैक्टिसी एसिडाइट। हीरे की चमक का कारण क्या है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन हीरे की चमक का कारण है। विद्युत तीव्रता का मात्रक क्या है? तो न्यूटन प्रति कूलाम विद्युत तीव्रता का मात्रक है। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो टोकोफेरोल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। भारी जल हैवी वाटर क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड भारी जल की श्रेणी में आता है, भारी जल कहते हैं। डी टू इसका सूत्र है। ट्रैकमा रोग किस अंग से संबंधित है? तो ट्रैकमा रोग जो होता है आंख से संबंधित रोग है। हेपेटाइटिस बी वायरस किस प्रमुख रोग के लिए जिम्मेदार है? तो पीलिया के लिए जिम्मेदार है हेपेटाइटिस बी।
एपिलेप्सी रोग का संबंध किससे? तो नाड़ी संस्थान से एपिलेप्सी रोग का संबंध है। ए बी रक्त समूह वाला व्यक्ति किस रक्त समूह के व्यक्ति को रक्त ग्रहण कर का ग्रहण कर सकता है? तो ए बी ए बी तथा ओ रक्त समूह वाले व्यक्ति से रक्त ग्रहण कर सकता है। गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ट्रिटिकम एस्टिकम तथा ट्रिटिकम वल्गेरिया वल्गेयर। ऑक्सिले ऑक्सिलेनोमीटर से क्या मापा जाता है? तो ऑक्सिलेनोमीटर से पौधों की रेखीय वृद्धि मापी जाती है। ताप बढ़ाने पर अर्धचालकों की चालकता पर चालकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो अल्प जो है चालकता बढ़ जाएगी। मनुष्य की श्रव्यता की सीमा कितनी होती है? तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक श्रव्यता की सीमा होती है। कैलोमेल का रासायनिक नाम क्या है? तो मर्क्यूरस क्लोराइड कैलोमेल का रासायनिक नाम है। चेचक के टीके की खोज किसने की? तो एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की है। दूध एक आदर्श आहार है, लेकिन इसमें किस तत्व की कमी होती है? तो आयरन और कॉपर की कमी होती है दूध में। मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण क्या होता है? तो हीमोग्लोबिन मनुष्य के रक्त में लाल रंग का कारण है। मनुष्य में गैस्ट्रिक रस किस अंग से स्रावित होता है? तो आमाशय से गैस्ट्रिक रस जो है स्रावित होता है। द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन है? तो डार्विन ने ये पुस्तक लिखी है। प्रोसेसर की गति किस मात्रक से मापी जाती है? तो मेगा या गीगाहर्ट्ज से प्रोसेसर की गति मापी जाती है। डीटीपी का टीका बच्चों को किन रोगों से रक्षा के लिए लगाया जाता है? टिटनेस, डिप्थीरिया और हुपिंग कफ से जो है रक्षा के लिए लगाया जाता है। गामा किरणों पर किस प्रकार का आवेश होता है? तो किसी प्रकार का आवेश नहीं होता गामा किरणों पर। दो समांतर दर्पणों के बीच रखी वस्तु का सबसे अधिक चमकीला प्रतिबिंब कौन सा होता है? तो दूसरे नंबर का प्रतिबिंब सबसे अधिक चमकीला होगा। मनुष्य में दाद रोग के रोग कारक कवक का नाम क्या है? तो माइक्रोस्पोरम से दाद होता है। यूरेनियम के नाभिक विघटन में अंततः क्या प्राप्त होता है? तो यूरेनियम के नाभिकीय विघटन में अंततः सीसा प्राप्त होगा। स्वचालित ब्लेड, स्वचालित ब्रेक मतलब हाइड्रोलिक ब्रेक जो होते हैं किस नियम के आधार पर बने होते हैं? तो ये पास्कल के नियम पर आधारित होते हैं। डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किसने किया? तो कॉर्नबर्ग ने डीएनए संश्लेषण का प्रतिपादन किया। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला हाइपो का रासायनिक नाम क्या है? तो हाइपो जो होता है वो सोडियम थायोसल्फेट होता है। मधुमेह के रोगी के पेशाब में कितनी किसकी अधिकता होती है? तो शर्करा की अधिकता होती है मधुमेह के रोगी के पेशाब में। भोपाल गैस दुर्घटना में मिक एम आई सी का रिसाव हुआ था, इस गैस का पूरा नाम क्या है? तो मिथाइल आइसोसाइनेट इस गैस का पूरा नाम है। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलने पर कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो तापमान बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा। हरा कसीस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो F E S O four into seven H two. प्रति 100 ग्राम भैंस के दूध में कितनी ऊर्जा होती है? तो लगभग 90 कैलोरी ऊर्जा होती है। वयस्क मनुष्य में हृदय चक्र का स्तर, समय कितना होता है? तो 0.8 सेकंड में आपका हृदय धड़कता है। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो आपेक्षिक आर्द्रता मापी जाती है हाइग्रोमीटर से। हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो हाइड्रोमीटर से आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है।
रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? तो P B three O four red lead का रासायनिक सूत्र है। रासायनिक दृष्टि से चीनी क्या है? तो चीनी एक कार्बोहाइड्रेट सुक्रोज है। किस खनिज को बेवकूफों का सोना कहा जाता है? तो पायराइट को बेवकूफों का सोना कहा जाता है। एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है तो बुखार कम करने के लिए एंटीपायरेटिक दवा ली जाती है। वॉटसन व क्रिक को जीव विज्ञान की किस शाखा की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? डीएनए के डबल हेलिक्स मॉडल के लिए वॉटसन और क्रिक को नोबेल पुरस्कार मिला था। विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है। विश्व की सबसे मीठ बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? तो सुपीरियर झील विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो एंजल जलप्रपात विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर कौन सी है? तो स्वेज नहर विश्व की सबसे बड़ी जहाज रानी नहर है। संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है। किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो यूरोप महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? तो अफ्रीका में एटलस पर्वत स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। सेशेल्स द्वीप कहाँ स्थित है? तो हिंद महासागर में सेशेल्स द्वीप स्थित है। किस द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है? तो हवाई द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल थार का मरुस्थल है। विश्व का सबसे बड़ा शांति मरुस्थल शीत मरुस्थल कौन सा है? तो सबसे बड़ा शीत मरुस्थल है गोबी मरुस्थल। विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। सबसे छोटा महासागर कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर विश्व का सबसे छोटा महासागर है। विश्व का सबसे बड़ा व्यस्त बंदरगाह किसे माना जाता है? तो रॉटरडैम को विश्व का सबसे बड़ा व्यस्त बंदरगाह माना जाता है। विश्व की सर्वाधिक झील, गहरी झील कौन सी है? तो बेकाल झील सबसे गहरी झील है, सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित। नौकायान झील कौन सी है? तो टिटिकाका सबसे ऊपर स्थित ऊंचाई पर स्थित नौकायान झील है। पृथ्वी का, पृथ्वी पर सबसे गहरा स्थल कौन सा है? तो मृत सागर सबसे गहरा स्थल है पृथ्वी पर। एंजल जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कोरोनी नदी पर एंजल जलप्रपात स्थित है। क्रा नहर किस देश में स्थित है? थाईलैंड में स्थित है क्रा नहर। विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है? तो सात महाद्वीप हैं विश्व में। किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है। यूरोप महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी तो वोल्गा नदी सबसे लंबी नदी है जो कि यूरोप महाद्वीप पर बहती है। दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो अंटार्कटिका में दक्षिण गंगोत्री स्थित है। दक्षिण गंगोत्री आखिर है क्या? कमेंट करके बताइए दक्षिण गंगोत्री क्या है। सन सिटी अवस्थित है तो दक्षिण अफ्रीका में अवस्थित है सन सिटी। हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मेडागास्कर हिंद महासागर में स्थित सबसे बड़ा द्वीप है। भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो मध्य अंडमान भारत का सबसे बड़ा द्वीप है। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो मंगोलिया में स्थित है गोबी मरुस्थल। कालाहारी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो बोत्सवाना में स्थित है कालाहारी मरुस्थल। विश्व में शीत मरुस्थलों को किस नाम से जाना जाता है? तो टुंड्रा बोलते हैं शीत मरुस्थलों को टुंड्रा।
अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग कौन सा है? तो प्यूर्टो रिको ट्रेंच, ये अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है। <clears throat> समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कितना प्रतिशत घेरे हुए? तो सत्तर प्रतिशत है समुद्र पृथ्वी पर। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर तो दक्षिणी चीन सागर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर है। किसे पाँच सागरों का पत्तन कहा जाता है? तो मॉस्को को पाँच सागरों का पत्तन या फिर बंदरगाह कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। बायोमा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो जैरे नदी पर स्थित है बायोमा जलप्रपात। पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर कौन सा पत्तन स्थित है? तो कोलोन पत्तन स्थित है पनामा नहर के उत्तरी सिरे पर। पनामा नहर के दक्षिणी सिरे पर स्थित पत्तन का नाम क्या है? तो पनामा नाम का पत्तन स्थित है दक्षिणी सिरे पर। किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो अंटार्कटिका, अंटार्कटिक को श्वेत महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? तो अंटार्कटिका की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है। कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। महाद्वीप कैसे अलग हुए? तो जो है विवर्तनिकी, विवर्तनिक क्रिया द्वारा महाद्वीप अलग हुए। द्वीपों की सर्वाधिक संख्या किस महासागर में देखने को मिलती है? तो प्रशांत महासागर में द्वीपों की सर्वाधिक संख्या है। कौन सा देश सबसे ज्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना है? तो इंडोनेशिया सबसे ज्यादा द्वीप समूह से मिलकर बना हुआ देश है। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो अमेरिका, अफ्रीका में स्थित है सहारा मरुस्थल। किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? तो आर्कटिक महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है। सबसे लवणीय सागर कौन सा है? तो मृत सागर सबसे लवणीय सागर है। हिंद महासागर और लाल सागर को कौन सी जल संधि जोड़ती है? तो बाब अल मंदेब संधि हिंद महासागर और लाल सागर को जोड़ती है। सर्वाधिक संख्या में स्थल देश किस महाद्वीप में है? तो सर्वाधिक संख्या में स्थल देश जो है वो अफ्रीका में है। अफ्रीका के रुम सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह है? तो सिकंदरिया बंदरगाह है रुम सागरीय तट पर अफ्रीका के। हम्बनटोटा बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो हम्बनटोटा बंदरगाह श्रीलंका में स्थित है। विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील कौन सी है? तो वॉन झील विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील है। समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील कौन सी है? तो मृत सागर समुद्र तल से सर्वाधिक नीची झील है। विक्टोरिया झील अवस्थित है तो पूर्वी अफ्रीका में स्थित है विक्टोरिया झील। अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विक्टोरिया झील अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। नियाग्रा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो सेंट लॉरेंस नदी पर स्थित है नियाग्रा जलप्रपात। पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार रखा था तो हमबोल्ट ने रखा था पनामा जल डमरू मध्य के आर पार नहर खोदने का विचार।
किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? तो अंटार्कटिका को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है। एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? तो यूरोप महाद्वीप मरुस्थल विहीन है। अल गैजीरा रेगिस्तान किस देश में है? तो ये सूडान में है अल गैजीरा। मारियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच है? तो प्रशांत महासागर में स्थित है मारियाना ट्रेंच। काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो रूस के दक्षिण में स्थित है ब्लैक सी या काला सागर। विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? तो मैक्सिको की खाड़ी विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी कहलाती है। विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? तो डेविस जल संधि विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है। कौन सा बंदरगाह यूरोपोर्ट के नाम से जाना जाता है? तो आपका रोटरडम बंदरगाह यूरोपोर्ट कहलाता है। यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह रोटरडम किस देश में स्थित है? तो ये नीदरलैंड में स्थित है। कौन सा सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है? तो कैस्पियन सागर ईरान की सीमा को स्पर्श करता है। किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है। कौन सा द्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? तो उत्तर अमेरिका को नई दुनिया के नाम से जाना जाता है। किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है? तो दक्षिणी अमेरिका को पक्षियों का महाद्वीप कहा जाता है। एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट एशिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। क्षेत्रफल और आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील है क्षेत्रफल और आयतन के हिसाब से। किस देश की तटीय रेखा विश्व की सबसे लंबी है? तो कनाडा की तटीय रेखा विश्व की सबसे लंबी है। स्टैनली जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो कांगो नदी पर स्टैनली जलप्रपात है। सुएज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को लाल सागर से सुएज नहर जोड़ती है। किस महाद्वीप में सरीसृप प्राणी नहीं पाए जाते? तो अंटार्कटिका में सरीसृप प्राणी नहीं पाए जाते। संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप कौन सा है? तो दक्षिणी, दक्षिण अमेरिका संसार का सबसे आर्द्र महाद्वीप है। कालीमंतान द्वीप किस द्वीप का अंग है? तो कालीमंतान जो है ये बोर्नियो द्वीप का अंग है। भारत के दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार भारत का दक्षिणतम द्वीप है। कौन सा द्वीप इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है? तो जावा जो है इंडोनेशिया का हृदय स्थल कहलाता है। भारत एवं बांग्लादेश के मध्य विवाद किस द्वीप को लेकर है? तो न्यूमर द्वीप को लेकर भारत और बांग्लादेश में विवाद है। न्यूबियन मरुभूमि कहाँ स्थित है? तो सूडान में न्यूबियन मरुभूमि स्थित है। कौन उष्ण मरुस्थल का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता? तो गोबी मरुस्थल जो है उष्ण मरुस्थल का उदाहरण प्रस्तुत नहीं करता। सैलीबीच सागर कहाँ स्थित है? तो आर्कटिक महासागर में सैलीबीच सागर स्थित है। पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो भारत और श्रीलंका को अलग करती है पाक जल संधि। भूमध्य सागर एवं अटलांटिक महासागर को जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है? तो जिब्राल्टर जल संधि जोड़ती है।
कौन सी एक झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो विक्टोरिया झील तंजानिया एवं युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। विक्टोरिया जलप्रपात किस नदी से संबंधित है? तो जैम्बेजी नदी से संबंधित है विक्टोरिया जलप्रपात। पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। स्वेज नहर के खुलते ही किसके बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया? तो लंदन चेन्नई के बीच समुद्री यात्रा का मार्ग छोटा हो गया। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर <clears throat> कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? तो मकर रेखा गुजरती है ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर। किस द्वीप को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो आइसलैंड को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है। जापान का नागासाकी नगर किस द्वीप पर स्थित है? तो क्यूशु द्वीप पर स्थित है। सोनोरन महा मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो सोनोरन मरुस्थल मैक्सिको में स्थित है। रुब अल खाली किस देश का मरुस्थल है? तो सऊदी अरब का एक मरुस्थल है रुब अल खाली। महासागरों की सर्वाधिक गहराई कितने मीटर है? तो 11033 मीटर है महासागरों की सर्वाधिक गहराई। कौन सा सागर स्थलरुद्ध है? अरल सागर एक स्थलरुद्ध है। हारमुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो ईरान और <coughs> यूएई को अलग करती है हारमुज जल संधि। जाफना प्रायद्वीप तथा श्रीलंका की मुख्य भूमि को जोड़ने वाला पास कौन सा एलिफेंटा पास है? याद रखिएगा। जिब्राल्टर जल संधि किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करती है? तो स्पेन और मोरक्को को अलग करती है। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के दो स्थल अवरुद्ध देश कौन से हैं? तो पराग्वे और बोलीविया। ग्वादर पत्तन किस देश में है? तो पाकिस्तान में स्थित है ग्वादर पत्तन। कैस्पियन सागर कहाँ स्थित है? तो रूस और ईरान के बीच में स्थित है कैस्पियन सागर। किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? तो फिनलैंड को हजार जो है झीलों की भूमि कहा जाता है। कौन सी झील हनीमून लेक कहलाती है? तो टिटिकाका झील हनीमून लेक कहलाती है। नियाग्रा जलप्रपात किन दो झीलों के मध्य स्थित है? तो ईरी और ओंटारियो, इन दोनों के मध्य स्थित है नियाग्रा जलप्रपात। सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? तो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। सू नहर किसको जोड़ती है? तो सुपीरियर झील और <clears throat> हुइरन झील को जोड़ती है सू नहर। किस महाद्वीप को उसके काफी बड़े भाग में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है। कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्टस किसे कहते हैं? तो एशिया को कहा जाता है। कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं? तो दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब प्रस्तुत करते हैं। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वो सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो माउंट कोसियुको सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है ऑस्ट्रेलिया का। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है तो आल्प्स पर्वतमाला यूरोप की पर्वतमाला है, श्रृंखला है। जापान की राजधानी टोक्यो किस द्वीप पर स्थित है? तो होन्शू द्वीप पर स्थित है जापान की राजधानी टोक्यो। सेंकाकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो चीन और जापान लड़ रहे हैं सेंकाकू द्वीप के लिए। दस्त ए काबिर मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो ये ईरान में स्थित है।
मरुद्वीप किससे संबंधित है? तो रेगिस्तान से संबंधित है मरुद्वीप। विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल कौन सा है? तो टकला मकान मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है। कौन सा महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता? तो हिंद महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता। उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो प्रशांत महासागर स्थित है उत्तर अमेरिका के पश्चिम में। कौन सा सागर महासागरीय मरुभूमि के रूप में अभिहित किया जाता है? तो सारगैसो सागर <clears throat> अभिहित किया जाता है। विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो हडसन की खाड़ी की रेखा सर्वाधिक लंबी है। कौन सा जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है? तो बॉस जल डमरू मध्य ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को पृथक करता है। बेरिंग जल डमरू मध्य अलग करता है तो आर्कटिक महासागर को प्रशांत महासागर से अलग करता है। कौन सा एक जल डमरू मध्य अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो बैरिंग जल डमरू मध्य अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा तिथि रेखा के सर्वाधिक निकट है। मत्साबा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? तो ये इरिट्रिया में स्थित है मत्साबा बंदरगाह। और ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन, चाबहार पोर्ट कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो ये ईरान में विकसित किया जा रहा है चाबहार पोर्ट।